हमारे साथ बात करने के लिए केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी जी। मीनाक्षी जी, आज प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने बजट को बड़े ही विस्तार से समझाया। क्या लगता है कि अब देश के तमाम उन लोगों को जिनके अंदर कंफ्यूजन था, खासकर विपक्ष को, अब इस बजट को समझने में थोड़ा समझदारी रहेगी या उनके आसान रहेगा?
ये जो आमजन है जिनको क्लिष्ट भाषा नहीं आ, समझ आती उनके लिए आसान है, मेरे जैसे लोगों के लिए आसान है आ, कि असलियत में जब मेरे को जो याद आता है, मुझे याद आता है कि 2014 में जब प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री बने तो उस समय पर जो है उन्होंने एक बात कही थी और उन्होंने कहा था कि मेरी सरकार गरीबों को, किसानों को, वंचितों को समर्पित है। और आज वही चीज़ लगातार देखने को मिलती है कि परत दर परत हमारे बजट में जो इजाफा हुआ है, बढ़ा है, हमारी जो खर्चे, मतलब एक छोटी सी चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि मेरे को इस बार का ध्यान नहीं है एक एग्जैक्ट आंकड़ा, लेकिन जैसे 2014 में किसानी के ऊपर 23,000 करोड़ का बजट था, पिछले साल एक लाख तेईस हजार करोड़ का बजट था, यानी एक लाख करोड़ बढ़े हैं। तो एक लाख करोड़ अर्थव्यवस्था में बढ़े होंगे तो किसानों को आप एक लाख करोड़ बढ़ा के देंगे ना। और इसी प्रकार से जो एक लाख सतासी हजार करोड़ का बजट था, दो सौ लाख करोड़ का बजट है, तो ये बहुत बड़ी बात है जी। और साथ ही चाहे वो महिलाओं का प्रति दृष्टिकोण हो कि उनको मकान का अगर मालिक सरकार मकान बना के दे रही है तो तीन करोड़ से ऊपर साढ़े तीन करोड़ लोगों को मकान बना के दे चुकी है और इस बार भी अस्सी लाख लोगों को मकान बना के देने हैं, पर उसका मालकियत का जो अधिकार है वो महिलाओं के पास है। जो महिला को घंटों लगते थे जंगल से लकड़ी बीन कर लाने में या उपले थेपने में, आज उसको घर के अंदर साफ गैस का चूल्हा उपलब्ध है। एमपीज के सिग्नेचर चाहिए होते थे गैस सिलेंडर लेने के लिए, अब वो खुले में उपलब्ध है। पानी लाने के लिए मटकों के ऊपर मटके, चार चार पांच पांच मटके सर पर रखकर वो पानी भरकर घर लाती थी, आज उसको घर के अंदर नल से जल उपलब्ध है। तो उसके जो कष्ट है, जो पीड़ा है, उसका तो निवारण हो ही रहा है।
सरकार ने कल भी बहुत विस्तार से समझाया, वित्त मंत्री जी ने बहुत सारी चीज़ें बताई, आप लोगों ने भी अपने माध्यम से चीज़ें बताई, लेकिन विपक्ष को क्यों बात ये नहीं समझ में आती? राहुल गांधी कहते हैं कि जीरो बजट है, उनके नेता कहते हैं कि दूरगामी कह के लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बजट के नाम पर केवल और केवल सोसेबाजी हो रही है।
दो चीज़ें आपको बताना चाहती हूँ। पहली चीज़ तो ये कि 2014 में जब हमारी सरकार बनी तो प्रधानमंत्री जी ने आते ही क्या काम किया, जनधन के खाते खोले चार महीने के अंदर। अब आप मुझे एक छोटी सी बात बताइए, 130 करोड़ के देश में सिर्फ साढ़े बारह करोड़ खाते थे इस देश में, ये इन लोगों का काम था।
हम लोगों के आते ही चार महीने के अंदर चौवन करोड़ खाते खुले और जिसमें से बत्तीस करोड़ जनधन खाते थे। ये काम करने का फ़र्क, अंदाज़ा आप और अंतर समझिए कि खाते तक नहीं है बैंक के, फ़ायदा क्या उठाओगे, अर्थव्यवस्था को क्या बढ़ाओगे। और 20 करोड़ के आसपास शौचालय आज़ादी के 70 साल बाद अगर एक प्रधानमंत्री को लाल किले की प्राचीर से घोषणा करनी पड़े तो किस तरीके की सरकार चला रहे थे तुम लोग? मुझे आज जवाब दो कि जिस देश में आप लोगों को शौचालय तक नहीं दे पाए, बैंक के खाते नहीं दे पाए, वो बजट पर टिप्पणी करोगे?
तो आसान होगा आम लोगों तक पहुंचाना इस
बिल्कुल आसान है, मतलब वो तो वो तो बदलाव आपके सामने है जी। आप इस बात को कैसे भूल सकते हैं कि जहां पर माल की आवाजाही में चाहे वो ड्राइवर हो ट्रक को चलाने वाला, चाहे उसमें इंडस्ट्रियलिस्ट हो, फैक्ट्री का मालिक हो जो काम करवा करता है, और चाहे उसमें किसान हो जिसको अपना सामान लाना और ले जाना होता है, किसी को देख लीजिए, इस देश के अंदर सड़कों का जाल बिछाया और घंटों घंटों जो उसके ऊपर बैरियर के ऊपर लगते थे वो ख़त्म कर दिया ताकि फटाफट सामान आया जाए और जो आठ आठ दस दस दिन लगते हैं वो दो दो दिन में हो। ये बदलाव आप भूल जाएंगे? जहाँ दो दो दिन की छुट्टी रहती थी, शनिवार रविवार को आपका चेक क्लियर नहीं हो सकता क्योंकि बैंक बंद है, आज आप ऑनलाइन जीरो सेकंड के अंदर आपका काम हो रहा है। तो ये सब व्यवस्था की है।
धन्यवाद मैम, धन्यवाद। ये मीनाक्षी लेखी थी जो तमाम विषयों पर बात कर रही थी।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।